तो हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चानल पे मेरा नाम है विक्रम परशाद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Altokate 10 2019 मौडल के बारे में और आज इस वीडियो में हम जानेगे उसके सिफ्टी फीचर्स के बारे में colors के बारे में, price के बारे में, interior design के बारे में, exterior design के बारे में, engine के बारे में, suspension, fuel tank, सारा कुछ cover करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखते रहे हैं और चैनल के नए हैं तो please subscribe करें और bell icon दबा ले तो चली वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे अपने इसके upgraded safety features के बारे में, तो new rules के मुताबित इसमें अभी ABS with EVD आपको मिल जाता है, driver side airbag, gear parking sensor, seat belt reminder, speed alert system, ये सारे कुछ नीचे वाले variant से, top वाले variant में आपको standard safety features मिलेंगे और बात करेंगे इसके color options की, तो इसमें आपको white color, silver color, gray, red, orange color का option मिल जाता है, आप कोई भी color और उसके साथ accessories भी आपको बहुत सारी मिलती है, तो उसको आप लगवा सकते हैं अगर इसके exterior design की बात करें, तो सबसे पहले front में आपको मिलता है, smiling front profile with conventional halogen headlamp, chrome की badging मिल जाती है, fog lamp आपको accessory में मिल जाती है और front wheel की बात करेंगे, तो और 13 tubeless tires मिलते हैं, आपको front में disc brake, rear में drum brake, suspension front में आपको मिलता है, max portion strut और rear में मिलता है, 3 link rigid axle suspension बात करेंगे इसके engine options की, तो इसमें आपको 2 engine मिलते है, petrol plus CNG, petrol जो maximum power produce करती है, 67 horsepower का और 19 newton meter का maximum torque और जो CNG वाला model है, वो 43 kilowatt यानि 57 horsepower की maximum power generate करता है, 78 newton meter का maximum torque fuel tank की बात करें, तो petrol में आपको 35 liter का fuel tank मिलता है, जो काफी decent है, और इसका पूरा fuel tank, full fuel tank range होगा, 650 to 700 km के आसपास और अगर CNG वाला variant आप लेते हो, तो petrol का तो option आपको मिलते हैं, यह plus 60 liter का CNG tank मिलता है, और CNG वाला जो variant है, वो उसका mileage काफी improve है, काफी अच्छा उसमें mileage आपको मिलता है अब बात करेंगे इसके interior design और central console के बारे में, तो आपको इसमें मिल जाता है USB, AUX और CD का player, 12 volt का charging socket, FM, Bluetooth, 3 dial manual, EC controls, 2 cup holder, front to power windows, 5 speed manual gearbox, AMT का भी option आपको इसमें मिल जाता है गाड़ी आप personal use के लिए ले रहे हो, तो आप petrol वाला variant ले सकते हो, अगर commercial use के लिए ले रहे हो, तो आप CNG वाला variant प्रिफर करो, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा अच्छा performance मिलेगा, mileage भी उसके काफी अच्छी है, और आपकी business भी grow करेगी है Transmission की बाग करें तो, petrol में आपको 5-speed manual मिल जाता है, EMT का भी option है, पर जो CNG वाला variant है, उसमें सिर्फ आपको manual का यह option मिलता है, उसमें EMT वाला variant नहीं आता है Alto K10 2019 की एक showroom price स्टार्ट होती है, 3.54 lakh से 4.39 lakh रुपीस तक I hope आपको यह मेरा short and simple वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें मैंने maximum से maximum जानकारी Alto K10 के बारे में दे दिया है वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबा लीजेगा, हलमेट पहनना, सीड बेल पहननना, यह सब आपकी सेफटी के लिए है, थैंक्यू फर वाचिंग, बाई बाई